हे दोस्तों, welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन. और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है सिक्सटीन ऑफ February 2021 और नेक्स्ट वीक से और एक IPO मार्केट के ऊपर ओपन होने जा रहा है। इस बार केमिकल सेक्टर का IPO heranba industry limited IPO. तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम heranba industry limited IPO के ऊपर कंप्लीट डिटेल्स रिव्यू करेंगे और उसके साथ साथ IPO का डेट कब है, यानी IPO कब ओपन होने जा रहा है, कब क्लोज होने जा रहा है, IPO में क्या इशू प्राइस रखा गया है और आज की डेट पे इसका GMP यानी grey Market Premium कितने पे चल रहा है, ये भी हम पता कर लेंगे। और ये IPO में दोस्तों आपका पैसा दुगना होने का बहुत ज़्यादा चांस है, क्योंकि केमिकल सेक्टर का IPO और केमिकल सेक्टर का IPO हमेशा धूम मचाता है मार्केट के ऊपर। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT account open कर सकते हैं, जहां पे आपका Brokerage फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT account बन जाएगा। तो दोस्तों चलिए February का तीसरा IPO तो अभी आ गया है, नेक्स्ट वीक ओपन होने जा रहा है। तो अभी Stock Market अपना ऑल टाइम पीक में चल रहा है, तो सारे कंपनीज चाह रहा है कि इसी मौके का फ़ायदा उठाया जाए। तो दोस्तों चलिए इस सबसे पहले हम हेरम्बा इंडस्ट्री ये कंपनी के ऊपर थोड़ा जानकारी हासिल करेंगे कि कंपनी का क्या करता है, कंपनी का बिजनेस मॉडल। उसके बाद कंपनी का थोड़ा फाइनेंशियल पैरामीटर्स देखेंगे कि इसका प्रॉफिट ग्रोथ कितना है, सेल्स ग्रोथ कितना है। उसके बाद हम जानेंगे ये IPO का डिटेल्स, IPO का डेट, IPO का प्राइस बैंड, रिटेल निवेशकों के लिए कितना परसेंट रखा गया। उसके बाद अंत में जाके हम जानेंगे ये IPO का आज की डेट पे grey Market Premium कितने पे चल रहा है। और लास्ट में मैं अपना ओपिनियन आपको साथ शेयर करूंगा मैं, यानी ये IPO में आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना। तो चलिए सबसे पहले आता है कंपनी के ऊपर इंफॉर्मेशन, यानी कंपनी करता क्या है। जैसे कि आप यहाँ पे आप देख सकते हो ये कंपनी काफ़ी पुराना कंपनी है, 1996 में एस्टैब्लिश्ड कंपनी है, एक गुजरात बेस्ड कंपनी। ये कंपनी एक्चुअली एक केमिकल सेक्टर का कंपनी है जो कि मैन्युफैक्चर करता है different type of pesticide including insecticide, जो कि खेती खेती कारोबार में यूज़ होता है जनरली। उसके बाद दोस्तों हम देखेंगे ये कंपनी का जो बहुत सारा कंपनी का मार्केट है, यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिया के अंदर टोटल आठ हज़ार छः सौ डीलर्स है और टोटल सोलह स्टेट्स एंड वन यूनियन टेरिटरीज के अंदर। अगर मैं बात करूँ इंडिया के बाहर तो दोस्तों ये कंपनी का प्रोडक्ट इंडिया के बाहर भी एक्सपोर्ट किया जाता है। टोटल सिक्सटी साठ कंट्री के अंदर ये कंपनी का प्रोडक्ट यानी ये जो इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, ये सब प्रोडक्ट एक्सपोर्ट किया जाता है। यानी कंपनी ग्लोबली बहुत स्ट्रांग है और इंडिया के अंदर भी बढ़िया चेन है।
चलिए दोस्तों, अब हम देखेंगे कि कंपनी का कुछ स्ट्रेंथ, जैसे कि सबसे पहला range of product portfolio including intermediates, formulation and technicals. उसके बाद domestic as well as global reach, यानी इंडिया के अंदर भी जैसे बढ़िया मार्केट है, इंडिया के बाहर भी बढ़िया मार्केट है। उसके बाद स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क हमने देख ही लिया कि छः हज़ार छः सौ, आठ हज़ार छः सौ डीलर्स है टोटल। उसके बाद दोस्तों large customer base and experience promoter and management team, क्योंकि कंपनी काफ़ी पुराना है तो एक्सपीरियंस मैनेजमेंट टीम तो हो गई। उसके बाद दोस्तों ये कंपनी का जो प्रमोटर्स है यहाँ पे आप देख सकते हो सदाशिव के सेठी एंड रघुराम के सेठी, ये दोनों ये कंपनी का मेन प्रमोटर है। अब हम देखेंगे कंपनी का फाइनेंशियल पैरामीटर्स यानी सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ के ऊपर। सबसे पहले देखूंगा यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ जो कि टू थाउजेंड फाइनेंशियल ईयर 18 में चल रहा था चार सौ अड़सठ मिलियन रुपए। उसके बाद वो बढ़ के हो गया नेक्स्ट ईयर सात सौ चौवन मिलियन। उसके बाद दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 20 में बढ़ के हो गया 977 मिलियन रुपए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्रॉफिट ग्रोथ का जंप कितना शानदार दिखाई दिया, जो कि 18 में था, 2018 में जितना चल रहा था 2019 के फाइनेंशियल ईयर में ऑलमोस्ट 80% बढ़ गया। अगर मैं बात करूँ फाइनेंशियल ईयर 20 में और ज़्यादा बढ़ गया। और इस साल यानी 2020 के अंदर जो फर्स्ट सिक्स मंथ्स सितंबर के अंदर यानी जून और सितंबर क्वार्टर, दो क्वार्टर मिला के दोस्तों आउटस्टैंडिंग यहाँ पे परफॉर्मेंस दिया है। ऑलमोस्ट छः सौ तिरसठ मिलियन रुपए का यहाँ पे ऑलरेडी प्रॉफिट कमा लिया है दो क्वार्टर मिल के ही। अगर मैं बात करूँ रेवेन्यू यानी सेल्स ग्रोथ का, सेल्स ग्रोथ का भी यहाँ पे ज़बरदस्त आपको दिखाई दे रहा है। आपको जो नंबर मतलब हर एक फाइनेंशियल ईयर में आपको थोड़ा सा ग्रोथ दिखाई देगा। यहाँ पे 19 से 20 में थोड़ा सा सेल्स कम हुआ था, बट यहाँ पे प्रॉफिट से काम मतलब ठीक ठाक हो गया। तो यहाँ पे कंपनी का तो जो फाइनेंशियल पैरामीटर्स है वो बहुत ही शानदार है, ग्रोथ ज़बरदस्त है, चाहे सेल्स ग्रोथ चाहे प्रॉफिट ग्रोथ। चलिए दोस्तों अब हम देखेंगे ये जो IPO ला रहा है कंपनी, ये किस लिए ला रहा है। तो क्लियर कट लिखा हुआ है तीन point, to meet business working capital requirement यानी कंपनी के पैसे की ज़रूरत है, to meet general corporate purpose and to meet public issue expenses. तो दोस्तों उसके बाद हम अब दूसरा पॉइंट हमारा IPO का डिटेल्स देखेंगे। सबसे पहले ये IPO ओपन होने जा रहा है ट्वेंटी थर्ड ऑफ February यानी नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक के नेक्स्ट वीक मंगलवार ट्यूसडे के दिन ये IPO ओपन होने जा रहा है। तीन दिन का IPO रहेगा, जनरली होता है तेईस, चौबीस, पच्चीस, twenty third, twenty fourth, twenty fifth, twenty fifth of February यानी ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे। थर्सडे ये IPO का क्लोजिंग डेट है। ये IPO एक book build issue type IPO है और ये IPO में जो जितने भी शेयर इशू किया गया सारे शेयर का फेस वैल्यू है दस रुपये फेस वैल्यू। तो दोस्तों ये IPO का जो प्राइस रखा गया है ये IPO में छः सौ छब्बीस रुपये से छः सौ सत्ताईस रुपये। मैं आप रिटेल निवेशकों को निवे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसमें कट ऑफ प्राइस में टिक करना, अदरवाइज़ यहाँ पे जो हायर प्राइस ब्रांड है छः सौ सत्ताईस उसमें ही आप क्लिक करना, यानी उस पर ही आप ऑर्डर प्लेस करना, तभी आपका थोड़ा सा चांस ज़्यादा रहेगा अलॉटमेंट मिलने का। उसके बाद अगर आप ये IPO में एक लॉट अप्लाई करना चाहते हो तो आ, उसके लिए आपको टोटल तेईस ट्वेंटी थ्री क्वान्टिटी का शेयर ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा और वही इसका मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी भी है, यानी एक लॉट में तेईस share, one lot is equal to twenty three shares, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये IPO का साइज़ देखिए, काफ़ी बड़ा IPO लेके आ रहा है केमिकल सेक्टर का, ऑलमोस्ट 625 करोड़ का ये IPO, उनमें फ्रेश इक्विटी शेयर ऐड किया जाएगा 60 करोड़ का, और जितने भी बचता है बाकी यहाँ पे ऑफर फॉर सेल के थ्रू ये कंपनी के जो मेन प्रोमोटर्स हैं उन्होंने अपना हिस्सेदारी बेचेगा। उसके बाद दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट टाइम टेबल्स यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे कि यहाँ पे IPO ओपन होने जा रहा है ट्वेंटी थर्ड ऑफ February, ये हमने ऑलरेडी देख लिया, तीन दिन का IPO रहेगा, twenty third, twenty fourth and twenty fifth ये IPO का क्लोजिंग डे है। उसके बाद ये IPO में अगर आपने अप्लाई किया तो आपको ये IPO में अलॉटमेंट मिला या नहीं मिला, यानी बेसिक ऑफ अलॉटमेंट डेट, ये रिजल्ट आपको पता चलेगा सेकेंड मार्च। जनरली एक दिन लेट होता है, थर्ड सेकेंड या थर्ड मार्च के अंदर आपको पता चल जाएगा कि आपको अलॉटमेंट मिला या नहीं मिला। उसके बाद आपको अगर ये IPO में अलॉटमेंट नहीं मिला तो आपका जो पैसा अनब्लॉक्ड हुआ था वो फिर से अनब्लॉक्ड हो जाएगा थर्ड मार्च को, और आपको अगर ये IPO में अलॉटमेंट मिल गया तो आपके जो डीमैट account है वहाँ पे ये IPO का शेयर Credit हो जाएगा फोर्थ मार्च को, और ये IPO का लिस्टिंग डे है फिफ्थ मार्च। डेट याद रखना दोस्तों, ये IPO का लिस्टिंग होने जा रहा है फिफ्थ मार्च। उसके बाद दोस्तों रिटेल निवेशकों के लिए कुछ इंपॉर्टेंस यहाँ पे आ, कितने लॉट्स आप अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम एक लॉट आपको अप्लाई करना पड़ेगा अगर आप अप्लाई करना चाहते हो। एक लॉट में पहले मैं आपको बता दिया कि तेईस क्वांटिटी का शेयर यहाँ पे आपको ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा। उसमें तेईस क्वांटिटी शेयर में आपका जो अमाउंट ब्लॉक्ड होगा एक लॉट अप्लाई करने में चौदह हज़ार चार सौ इक्कीस रुपये, fourteen thousand and four hundred and twenty one rupees. उसके बाद कोई भी रिटेल निवेशक यहाँ पे टोटल मैक्सिमम थर्टीन लॉट अप्लाई कर सकते हैं। थर्टीन लॉट अप्लाई करने में आपका टोटल दो सौ निन्यानवे यानी टू नाइन्टी नाइन क्वांटिटी का शेयर शेयर यहाँ पे प्लेस करना पड़ेगा। और टोटल तेरह लॉट अगर आप अप्लाई करते हो तो आपका जो टोटल यहाँ पे अमाउंट ब्लॉक्ड होगा एक लाख सत्तासी हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये। तो दोस्तों ये था रिटेल कैटेगरी के लिए स्पेशली। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो अभी IPO के पहले यहाँ पे जो प्रोमोटर का स्टेक है 98.1 परसेंट है। ये IPO जब मार्केट पे लिस्ट होगा प्री पोस्ट इश्यू यहाँ पे आप देख सकते हो, तो इसमें जो प्रोमोटर का हिस्सेदारी वो घट के हो जाएगा वन परसेंट। अब रिटेल निवेशकों के लिए मैं एक, और एक न्यूज़ दे देता हूँ कि ये एक गुड न्यूज़ है कि ये IPO में रिटेल निवेशकों के लिए टोटल 35 परसेंट शेयर एलोकेट किया है, यानी शेयर बुकड है 35 परसेंट, काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी। तो दोस्तों ये तो हमने IPO डिटेल्स, ये कंपनी का डिटेल्स देख लिया। अभी हम चलिए थोड़ा सा इसका GMP चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा होगा यहाँ पे जो ये अपडेट मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ, sixteen of February two thousand twenty one, ji grey market premium nil, यानी अभी भी इसका grey Market Premium एक्टिव नहीं हुआ, बट मेरे ख्याल से बहुत जल्दी एक्टिव हो जाएगा क्योंकि IPO का साइज़ भी ठीक ठाक है। और एक्चुअली बात यह है कि अभी दो दो IPO मार्केट के ऊपर अभी अभी कंटिन्यू चल रहा है ये हफ्ते में, जैसे कि न्यूरे का IPO एंड RailTel IPO, तो इसके चलते इसका IPO में अभी तक कोई भी बड़े प्लेयर्स बिडिंग स्टार्ट नहीं किया, बट बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा इसमें भी बिडिंग, और यहाँ पे GMP भी आपको एक्टिव दिखाएगा। तो जब भी एक्टिव हो जाएगा मैं आपके साथ तुरंत वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। और इसके लिए आपको भी बस इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, चैनल के साथ जुड़ा रहना है। तो दोस्तों अब बात है कि आपको ये IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं, मेरा ओपिनियन। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसका फाइनेंशियल पैरामीटर्स के ऊपर बेस करके, तो IPO ये कंपनी का जो फाइनेंशियल पैरामीटर्स है, चाहे प्रॉफिट ग्रोथ चाहे सेल्स ग्रोथ, वो देख सकते हो दोस्तों आप, बहुत ही शानदार है, रैपिडली ग्रो कर रहा है। यानी कम एक चीज़ मैं बोल सकता हूँ कि कंपनी का जो ये परफॉर्मेंस के ऊपर बेस करके कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल सही है। और केमिकल सेक्टर का कंपनी है, तो इसके पहले भी हमने देखा है कि केमकॉन्ग आया था, आ, उसके बाद रोजारी बायोटेक आया था, ये दोनों IPO में भी धूम मचाया था। होपफुली ये IPO पे भी आपको ज़बरदस्त सब्सक्रिप्शन देखने को मिल सकता है। और मार्केट में जितने भी केमिकल सेक्टर का स्टॉक है, जैसे कि दीपक नाइट्राइट हो गया, अल्काल अमाइंस हो गया, सारे स्टॉक्स दोस्तों मल्टी बैगर साबित हो चुका है। तो ये सब के चलते दोस्तों केमिकल सेक्टर का IPO है, तो यहाँ पे आपको ज़बरदस्त लिस्टिंग गेन मिलने का भी बहुत चांस है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों डबल टिक या IPO में आप जरूर अप्लाई करना, बट समझदारी के साथ। सबसे पहले आप देख लेना कि सब्सक्रिप्शन कितना हो रहा है एक डे वन पे, डे टू पे, एंड इसका GMP कितना चल रहा है। उसके बाद आप जाके डे थ्री में अप्लाई करना। और आप चैनल के साथ जुड़े रहना, इस चैनल के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, मैं हर एक अपडेट आपको दे दूंगा हर रोज़। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।